चलो, लास्ट टाइम हमने क्या किया था? देखो, लास्ट टाइम का अगर टॉपिक रिवाइस करें लास्ट टाइम हमने एक रिजल्ट किया था कि अगर दो स्लिट्स हैं दो स्लिट्स हैं वेज भी कल रही है तोनों में से ये स्क्रीन है ये स्क्रीन है अगर यहां से वेव निकल रही है इस पॉइंट पर आ रही है यहां से वेव निकल रही है इस point पर आ रही है इसने कोई angle cover किया होगा इसने कोई angle cover किया होगा let's say इसका angle 5 आने है angle ने इसको phase बोलने है इसका angle 5 2 है और अगर मैं दोनों के angles को minus करूँ 5 2 minus 5 1 तो मेरे पास 5 आ गया इसको बोलने है आपने phase difference तो दो ways ने कुछ angle का difference cover किया 5 2 minus 5 1 अब इसके अंदर हमने ये discuss किया कि अगर ये phase difference की value अगर ये phase difference की value दो ways ने जो angle cover किया उसका difference, angle का difference अगर ये phase difference की value या तो 0 आ जाए या फिर 2 pi आ जाए या फिर 4 pi आ जाए 6 pi आ जाए and so on तो इस interference का नाम क्या होगा constructive interference means इन points पर maxima generate होगा brightness generate होगी या फिर अगर angle pi आ जाए, phase difference pi आ जाए, 3 pi आ जाए 5 pi आ जाए 7 pi आ जाए, 9 pi आ जाए and so on तो ऐसे case में इसका हम क्या बोलेंगे destructive interference को doubt इसमें ये points अब को clear है हमने end में ये discuss किया कि या तो दो waves के angle का difference calculate करो या फिर दो waves के बीच में path difference calculate करो और finally हमने discuss किया कि अगर ये तो मेरा phase difference की story है अगर मैं path difference करूँ तो constructive interference में या तो path difference 0 हो 2 pi का मतलब क्या होता है lambda हो, या 2 lambda हो या 3 lambda हो and so on तो भी कौन से interference होगी constructive यहां तक clear है और destructive के case में मैं ये माल सकता हो कि यहां पर lambda by 2 हो 3 lambda by 2 हो 5 lambda by 2 हो 7 lambda by 2 हो and so on तो इस case में क्या होगा destructive interference यहां तो कोई doubt यह मेरी theory थी मेरी theory का मतलब की यह मैं wave की help से आपको समझा रहा था खीक है लेकिन आपका जो experiment है वो आपको ऐसी नी समझाएगा आपका जो experiment है वो आपको mathematically समझाएगा कि ऐसा कैसे हो सकते है मतलब यह वो case कैसे बद सकते है यह तो मैंने आपको crest and trough की help से थोड़ा easy तरीके से समझा दिया कि इस तरीके से ऐसा कुछ हुआ होगा अब हम experiment के accordingly चलते है and according to experiment हमने last time यहां पर यहां तक काम किया था कि एक experiment है जिसको हम क्या बोलते है young double slit experiment तो हम जो experiment कर रहे हैं वो young double slit experiment है और young double slit experiment में हम mathematically derive करेंगे कि आपका phase reference जो अभी मैंने लिखा या part difference जो अभी मैंने लिखा वो कैसे derive होगा इसके लिए आपको एक काम करना है अगर एक slit में से screen पे एक wave जा रही है let's say इसकी equation है y is a sin of omega t और नीचे दूसरी slit में से एक wave जा रही है इसकी equation है b sin of omega t plus phi omega t plus phi a का मतलब amplitude of first wave b का मतलब amplitude of second wave amplitude का मतलब कि कितना high crest क्या कितना high trough क्या तो a और मैं यह assume कर रहा हूं कि दोनों का amplitude different है जबकि दोनों का amplitude same भी हो सकता है comment में इसको derive कर लेंगे कि अगर amplitude same हो तो क्या result आएगा तो let's say दोनों का amplitude different है एक का a एक का b तो दोनों की equations मैंने लिख दी और दोनों के बीच में कोई phase difference होगा अभी मैं discuss कर गा था कि एक wave ने कोई angle travel किया दूसरी wave ने कोई angle travel किया दोनों के angles का difference phase difference है 5 and अगर आप इन दोनों angles को माइनस करो एक ये angle और एक ये angle तो आपके पास ultimately क्या आएगा 5 मैंने इसका example भी आपको लिख के दिखाया था कि example के अंदर मैंने ये पताया था कि मालो एक wave में let's say किसी incident पर angle cover कर लिया 6 pi let's say और दूसरी wave में angle cover कर लिया 8 pi let's say तो दोनों के बीच में मैं second equation को ऐसे लिख सकता हूँ B sin of 6 pi plus 2 pi इससे ये पता लगता है कि 5 की value अगर इन दोनों को minus किया जाए इन दोनों को minus किया जाए तो 5 की value ultimately क्या हैगी 2 pi phase difference की value कितनी है 2 pi यहां तो clear है तो 5 stands for phase difference और यह हर point पर differ करेगा ऊपर अला point होगा 5 phase difference कुछ और होगा नीचे आओगे phase difference कुछ और होगा और नीचे आओगे phase difference कुछ और होगा जैसे मैं डियाग्राम के साथ समझाता हूँ x-lity है x-lity है तो यह screen है मालों इनका central point है Central point पे जितनी waves यहां से आ रही है तो अगर इसका angle total covered 8 pi है तो नीचे आओगे वेव का exactly 8 pi है तो phase difference दोनों का क्या जाएगा 0 लेकिन अगर मैं कोई point उपर लेता हूँ let's say यह और यह points है तो उपर का phase difference अगर यह 6 pi है तो नीचे का मालो 14 pi है तो total phase difference इन दोनों का क्या जाएगा 8 pi तो यह चीज दो clear है कि different difference point पर 5 की different values आएगी क्योंकि हमने एक diagram इसमें discuss किया था यह बाला diagram देखो हर उसमें इसका और इसका phase difference यहां पर कुछ और है इसका phase difference कुछ और है इसका phase difference यहां पर zero है इसका इसका कुछ और है तो 5 की value किसी भी point इक लिए रहेगी तो constant, पर हर points के लिए different होगी, एक particular point के लिए तो 5 अगर टूपाई है तो टूपाई है, लेकिन उपर और नीचे अले point के लिए it can change, यादर clear है, good out इसमे, next है, next है, वासो अगया जा, वासो, इधर आजा, देखो, suppose, suppose, दो waves है, एक wave आपकी y is a sin omega t है, दूसरी wave आपकी b sin of omega t plus phi है, ठीक, ये दोनों interfere कर गई, मिल गई, और mix हो गई, जो मर्जी बोलो, और mix होने के बाद, मिलने के बाद, एक नई wave आ गई, नई wave का मतलब कि constructive interference भी हो सकती है, और destructive भी, तो पहले हम एक काम करते हैं, constructive, destructive बाद में discuss करते हैं, हम पहले superposition करते हैं, और according to principle of superposition, अगर दो waves हैं, मैंने को interfere करवाता हूँ, और interfere करवाने का तरीका क्या है, दोनों wave की equation को मिला दो, तो ये first wave की equation, ये second wave की equation, तो मैंने according to principle of superposition, दोनों wave को मिला दिया, y1 plus y2, तो y is equal to y1 plus y2, तो दोनों waves y1 and y2 मिलने के बाद, एक नई equation दें दो waves जब मिलती है, तो एक नई wave आती है, तो नई wave की value कितनी आगी y, which is equal to y1 plus y2, यहां तो clear है, तो y1 की equation मैंने put कर दी, a sin of omega t, y2 की value put कर दी, b sin of omega t plus phi, यहां तक किसी को कोई डाउट, बनाए नई equation, problem ही है कि इस equation में, दोनों तरफ sin है, बदब sin plus sin है, और wave की चो नई equation है या तो वो sin में आएगी, या फिर वो cos में आएगी, तो इसको ठीक किया जा सकता है, कैसे, देखो, इसको पहले open करो, जो आपकी यह वाली equation है, इसमें sin of a plus b का formula लगेगा, sin a, cos b, cos a, sin b, तो एक चीज़ किया रहे, तो मैंने यहां पर formula लगा दिया, sin of a plus b का, sin a, cos b, cos a, sin b next step, next step में, आप इनको multiply कर लो, a sin of omega t, तो ऐसी रहने दो, plus b sin of omega t, into cos phi, plus b cos of omega t, into sin phi, ठीक है नहीं आता, multiply कर लिया, इसमें, अगर आप ध्यान से देखो, इन, इन दो term में से, क्या चीज़ कॉमा निकल रहे, sin of omega t, को next step क्लिए हो रहे, इन दोनो term में से, कॉमा निकल रहे, sin omega t, तो आपके पास क्या बच गया, एक बच गया, a, और एक क्या बच गया, b cos phi, और ऐसी, यह term को, आपने as it is लिख लिख लिए, p, b sin phi, cos omega t, यह step सब को clear in next step, कैसे आया, ठीक है नहीं आता, को first step आपके सामने, b से multiply कर लिया, second step आगया, अब तो हम AC में बहुत सरे equations कर चुके हैं, वही step एक बच पर से आगया, यह step, कि आपके पास, यह एक equation है, ना तो यह cos में चल रही है, ना यह sin में चल रही है, तो आप एक काम करो, आप इस इस term को put कर दो, R, capital R, cos theta, और आप इस term को put कर दो, capital R, sin theta, क्यों, AC की equation, LCR, बहुत सारे की in parallel, इसलिए, क्योंकि जब आप ऐसा put करोगे, तो आपकी final equation, मुझे सिर्फ sin में चाहिए, जैसे कि यहां के बना है, तो ऐसा करने का क्या तरीक है, हमने बहुत सारे equations किये, एक में R, cos theta, एक में R sin theta, और ऐसा करने से, where R is the amplitude of new wave, यह R का मतलब क्या है, amplitude of new wave, तो capital R, small a, amplitude of first wave है, small b, amplitude of second wave है, तो capital R, amplitude of new wave है, तो नई wave का amplitude capital R है, ठीक, आप एक काम करो, इसके अंदर, यह आप यहां पर put कर दो, तो आपके पास capital R common आ गया, यह equation बन गई, अगर आप इसकी put करोगे R cos theta, और इसके जग़ा put करोगे R sin theta, तो आपके पास यह equation बन गई, यह point clear है, कोई डाउट किसी को इसमें, समझ आ रहे है, तो यहां पर, max का फिर से एक पर formula बन गया, max का formula है, sin a cos b, cos a sin b, sin of a plus b, तो मेरे पास finally एक equation आ गई, y की, R into क्या, sin of omega t plus theta, theta, मैंने अपनी म value निकाल के दूँगा, capital R, मैंने assume किया कि नई wave का amplitude है, वह भी आपको निकाल के दूँगा, तो capital R की value, अगर मुझे निकालनी है, तो बड़ा असान है capital R निकालना, आप 1st और 2nd equation को squaring and adding कर दो, 1st और 2nd equation को squaring and adding करोगे, तो आपके पास क्या answer आएगा, squaring and adding करोगे, तो य right side पर क्या जाएगा, a plus b cos 5 का square और b sin 5 का square, check कर सकते हो, clear यहांतर, ठीक, अधित्य समझ आ रहे, कैसे समझ आसकता है या, एक तरफ तो आप आते कर रहे हो, उदर देख रहे हो, एक तरफ आप इधर देख रहे हो, कैसे समझ आएगा, जमाग तो एक ही है ना, ठीक, उपर से पीछे छप जाते हो, वो इतना लंबा है, नजर भी नहीं आता, तो आप उसका फैदा भी उठाते हो, आगे ध्यान दो, ठीक, यह चीज के लिए रहे, तो यहां से, यहां से r square common आ गया, तो क्या पच गया, cos square theta plus sin square theta, सिर्फ r square, जो की 1 होता है, इसको open करो, a plus b cos 5 का whole square, इस इसमें से b square, b square common, sin square plus cos square की value क्यों होती है, 1, in the end, आपके पास यह answer आगया, check कर लो, in the end, आपके पास यह answer आगया, r is equal to under root of a square plus b square plus 2 ap cos of 5, यहां तक किसी को कोई doubt, बहुत क्लियर है यहां तक, ठीक, और अगर आपको theta निकालना है, तो कोई problem नहीं, theta के लिए वो दो equations को divide कर r sin theta upon r cos theta, tan theta आजाएगा, पर मेरे वो tan theta निकालना नहीं, तो पूछेगा निया, फिर tan theta, मुझे नई wave का amplitude चाहिए, क्यों चाहिए amplitude, क्योंकि जहां पर constructive interference होगी, वहाँ capital बढ़ जाएगा, a plus b होजाएगा, जहां destructive होगी, वहाँ पर a minus b या b minus a होजाएगा, मैं अभी करके सारे चीज़े, amplitude से मैं क्या करूँगा, अभी calculation amplitude के साथ होगी, but at least यह चीज़ के लिए रहे है, कि जो नहीं wave आईगी, उसका amplitude क्या होगा, under root of a square b square 2 cos a b cos 5, मैं इसको अपनी theory से समझाऊ, मेरी जो theory है, मेरी theory यह बोलती है, diagram की help से, कि माल लो, यह एक wave है, माल लो, यह second wave है इसका amplitude जो first wave है, उसका amplitude a है, second का b है, अगर मैं इसको super impose करता हूँ, तो मेरे पास यह amplitude, यह amplitude r आ गया, r की value किसके equal आजाएगी a plus b, आस था, गुनीद, कृतिका, मेगना, फुयश, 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 स्वाति, वर्शा, एक्जैम है कल किसी का, किती लोगा एक्जैम है कल, चलो, r is equal to a plus b, next, देखो, मैं formula formula को use नहीं कर रहा, मैं तो वैसी बता रहा हूँ, diagram की helps है, कि a plus b नहीं कर जाएगा, अगर मान लो एक crest है, यह crest है, जिसकी value a है, मान लो, यह एक trough है, जिसकी value b है, और अगर यह दोनों superimpose होते हैं, तो मेरे पास answer क्या हैगा, a minus b, यह point सबको clear है, quit out test में, मतलब अगर मैं इसको numerically भी अगर बात करूँ, तो a की value अगर 10 है, b की value अगर 7 है, तो इसकी value क्या जाएगी, 3, ठीक है आदर, अब suppose करो, यह मान लो 10 है, a की value 10 है, b की value, यह दे, suppose, यह b की value है, ऐसे, means, यह थोड़ा और असाम करता हूँ, इसे न, दो raise ने लेता है, single wave लेता हूँ, इसकी value यह 7 है, पर एक problem है, कि इसका amplitude इस point पर है, और इसका amplitude थोड़ा सा shifted है, इस तरफे मान लो, बात ने बनी, फिर से बनाता हूँ, यह 10 है, यह 10 है, यह 3 है, अब ठीक है, मैं यह समझाना चाहता हूँ, कि जब एक crest, और दूसरा crest, exactly एक दूसरे के उपर थे, फिर तो कोई problem ही नहीं थी, फिर तो हम क्या कर रहे थे, 10 प्रस 3, 13, लेकिन problem है यहाँ पर, यहाँ पर क्या problem है, कि यहाँ पर यह point थोड़ा आगे है, और यह point थोड़ा सा पीछे है, तो क्या मैं जब इन दो ways को add करूँगा, और जो एक नई रेवाई की, क्या उसका answer 30 होगा, बिलको 30 नहीं होगा, ऐसा तो तब होता है, जब क्या होता है, जब आपका crest और crest एक दूस्ते के उपर है, और हम यह rule लगा कैसे रहे हैं, हम यह rule ऐसे लगा रहे हैं, because हम अपनी calculation किसके साथ कर रहे हैं, amplitude के साथ, and amplitude का मतलब displacement, and displacement is a vector quantity, यह एक vector है, यह एक vector है, तो अगर दो vectors exactly एक दूसरे के उपर है, फिर तो यह दोनों add हो जाएंगे और बड़ा vector निकलाएगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर अगर एक vector यहाँ पर है, यह एक vector है, तो दूसरा vector थोड़ा side पर है, तो मेरे को अगर इस point की calculation करनी है, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को exactly इसके नीचे यह disturbance कितनी है, मुझे को निकालनी पड़ेगी, यह वाली, मैं इसमें यह तो नहीं add कर सकता न, मेरे को इसमें exactly इसके नीचे वाली जो displacement है, उसी को add करने, यह तो allowed है, दो vectors exactly एक दूसरे की उपर हैं, तो उनको दो add किया जा सकते हैं, और अगर मैं इसको, और इसको add करना चाहता हूँ, तो there is a phase difference, क्योंकि यह इसमें कोई angle cover किया हुए, इसमें कोई angle cover किया हुए, तो इनके बीच में क्या exist करता है, 5, तो एक चीज़ तो clear है, कि अगर crest crest के उपर है, या truff truff के उपर है, या crest truff के उपर है, exactly दोनों की peak से एक दूसरे के उपर है, फिर तो 5 बिल्कुल 0 है, 5 इसमें 0 है, क्योंकि उस case में ना कोई आगे है, ना कोई पीछे है, लेकिन अग अगर ऐसा भी है, एक wave किसी और तरीके से जा रही है, दूसरी wave किसी और तरीके से जा रही है, तो उनके अंदर क्या होगा, face difference, मतलब जब दो waves add होंगी, तो मैं क्या कह सकता हूँ, तो उस case में, जो भी उनके बीच में face difference होगा, उसके हिसाब से capital R की value आईगी, देखना पीछे है, उसके accordingly ही अपना R की value में बता पाऊंगा, ऐसे में बता नहीं पाऊंगा, इसी लिए जो resultant का formula आया, जो भी mathematical calculation इस experiment में की जा रही है, वो एकदम सही है, क्योंकि इसके अंतर resultant की value क्या रही है, a square plus b square plus 2ab cos of phi, clear यहां तर, जाना समझा रहे है, समझाने की कुशि नहीं है, नहीं तो mathematically की करी रही है, कि जो resultant की value आ रही है, वंडर root of a square, b square 2ab cos of phi, अब resultant amplitude है, amplitude is a vector quantity, तो अगर में, अगर आप मुझे यह कहों कि sir, R का diagram बना जे दिखाओ, तो ठीक है, मैं बना देता हूं कि यह मानलो capital R है, यह capital R है, या फिर किसी point पर capital R नीचे आ रहे है कैसी भी हो सकते है, कोई problem में, यह चीज़ clear है, अब यह vector का concept है, हम screen के उपर क्या देख रहे है, light देख रहे है, screen के उपर light, कभी भी आप discuss नहीं करोगे, आप यह कहोगे कि इस point पर screen के point पर light जात है, नीचे वाले point पर light कम है, उसके उपर या उसके नीचे light थोड़ी और उसके बीचे एकनम darkness है, क्या आप ऐसे बात करते हो, कि light amplitude बहुत जात है, amplitude बहुत कम है, हम कभी नीच बात करते है, amplitude थो एक vector है, और जो हम physics की term में बात करेंगे, तो हम amplitude word यूज करेंगे, नॉर्मली हम क्या term यूज करते है, intensity, हम बहुते हैं कि light बहुत जात है, हम कभी ऐ यह तो आम बंदा भी यूज कर सकता है word, अपने घरों में कोई भी लोग बात कर आपने सुना होगा, warm explosion हो गया, intensity बहुत जात है, उसको यह नहीं बता होगा, कि intensity कहा से आई, पर यह तो एक normal word है, जिससे आप बता सकते हो, कि quantity of sound बहुत जात है, कि quantity of light बहुत जात है, लेकि जितना बड़ा amplitude होगा, जितना बड़ा stress-like trust होगा, उतनी ही sound या light जाधा होगी, उतनी ही जाधा क्या होगी, intensity होगी, तो एक चीज़ तो clear है, जितना बड़ा R, उतनी बड़ी intensity, और एक relation है, intensity is directly proportional to amplitude का square, यह relation कहा से आया, इसको करने के दो तरीके है, इसको prove करने के दो तर देखो, जो waves है ना, या तो वो sound waves होती है, या फिर light waves होती है, ठीक, आपके स्लेवस में दोई चीज़ है, sound plus one का part था, यह light plus two में study कर रहे है, sound के अंदर और light के अंदर यह formula applicable है, चाहे sound का amplitude हो, चाहे light का amplitude हो, है तो wave ना, तो intensity is directly proportional to amplitude का square, sound के अंदर proof कुछ और है, अगर कुछ और है, हमने plus one के अंदर, आप चेक कर सकते हो, अगर मैंने scanned pages end में करवाए थे, उसमें proved था, जिसमें हमें pressure waves की थी, अब आपको याद नहीं होगा, कोई बात नहीं होगा, जब शुरू करेंगे, मैं आपको sound के अंदर proof करके दिखाऊंगा, पर क्योंकि बात sound की नही से के, मैंने करवाया हुगा है, कि CBCS लेबस में photometry नहीं पर competition में आता है, तो photometry is a study of light, light की study है वो भी, जिसमें हम light की quantity measure करते हैं, और quantity measure करने की term को क्या बहोते हैं, intensity, तो intensity word कहां से आ रहा है, photometry से, तो इसलिए मैं इसका proof अभी नहीं करगा पाऊंगा, इसका proof जब फोट अभी मैं इस result को ऐसी use कर सकता हूं, कि intensity is directly proportional to amplitude का square, तो it means कि intensity is proportional to a square, b square to a b cos y, ठेक है आता, तो ऊपर से capital, जो भी capital आ रहा है, इसको square करके नीचे put कर दिया, और intensity की value आ गए, put out इसमें, ठीक, next है, इसमें, अब एको, हमने तो theoretical किया, ये mathematics या तो किसी point पर intensity maximum आएगी, intensity maximum का मतलब constructive interference, या फिर minimum का मतलब destructive interference, या तो clear है, तो constructive or destructive interference कब होगी, अगर intensity की value जो अभी हमने देखी, वो a square, b square, to a b cos y है, अगर मुझे i को maximize करने, तो cos phi की, क्या value पुट करने पड़े की maximum, और maximum value cos phi की का होती है, y, कर दी पुट, y की value maximum आजाएगी, क्योंकि a और b को आप change करनी सकते है, वो तो constants है, तो maths में cos phi 1 कब होता है, जब phi की value या तो 0 होगी, या 2 pi होगी, या 4 pi होगी, या 6 pi होगी, या 8 pi होगी, या in general 2, n pi, यह तो मैं आपको theory में समझा चुका हूँ, और मेरा करवाने का तरीका कुछ और था, मैं तो आपको simple logic समझा रहा था, कि ऐसे 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi से, मैं वैसी मुझे मालूम है, concept से मालूम है wave की, कि वहाँ पर मिशा constructor interference ही होगी, पर इसने mathematically equations ही prove कर दिया, कि cos phi की value जब 1 होगी, तो intensity maximum होगी, maximum का मतलब brightness होगी, और brightness कब होगी, जब आपके angles क्या होगे, 0, 2 pi, 4 pi, 8 or in general, क्या रिक्सितने 2, n pi, ठीक, दो तरीके से मैं ने prove कर दिया, एक resultant के तरीके से, amplitude के तरीके से, और दूसरा, वैसी ways के help सरी, पर यह समझ आ रहा है, result तो exactly वही आ रहा है, जो हमने already discuss किया हुआ है, अब, part difference, हमने तो part difference भी discuss किया हुआ है, अगर part difference, दो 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 4 lambda है, 5 lambda है, तो constructive interference है, करके देख लेते हैं, अगर phase difference कितने 2, n pi है, तो constructive interference है हमें मालू में, और lambda की term में निकाले, lambda की term में 2 pi का मतलब ही क्या होता है, lambda, 2 pi corresponds to lambda, में तो ऐसे कर लो, अगर angle 2 pi है, अगर phase difference 2 pi है, तो फिर इसका मतलब part difference कितने है, lambda, समझ आ रहा है न, क्यों, last time discuss किया था, अगर 1 है, तो lambda divided by 2 pi, और अगर phase difference कितने 2, n pi, तो lambda divided by 2 pi into 2, n pi, यहां से यह cancel हो गया, आपके पस क्या आगा है, n lambda, n lambda का मतलब n की value 0 से start करे, part difference अगर 0 है, lambda है, n की value 1, lambda, n की value 2, 2 lambda, n की value 3, 3 lambda, 0, lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda, 5 lambda, all corresponds to constructive interface, clear यहां तक, तो mathematically समझ आ रहा है, क्योंकि, जब paper वे exam में question आएगा, तो आप मेरे तरीके से prove करोगा, तो कोई मानेगा नहीं, means, आप इस imagination को जो मैं imagine कर रहा रहा था, उसको paper पे कैसे लिखो गए, कि ऐसे crest पे किरा होगा आपको इस मानेगा नहीं, अगर 2 pi है, तो part difference lambda है, अगर 1 है, तो lambda divided by 2 pi है, और अगर 5 है, 5 का मतलब कितना है, हमाने पास 2, n pi, तो part difference क्या होगा, 2 lambda divided by 2 pi into 5, 5 का मतलब 2 n pi, पुट करोगे, वही answer आएगा, n times lambda, दो conditions याज हैं सबको, यह चीज़ clear है, next है, destructive interference, destructive interference में, i की value क्या होनी चाहिए, minimum, i की value minimum कब होगी, जब cos i की value minimum, जो कि कितनी होगी, minus 1, जब cos i minus 1 होगा, तो i की value मुझे मालूम है, कि a square plus b square plus 2 a b cos of 5, इसके equal होगी, तो cos i की value मैं क्या put कर सकता हूँ, minus 1, तो इसका मतलब i की value भी क्या आने वाली है, यहाँ पर minimum, तो यहाँ पर i की value minimum आ जाएगी, next है, cos i अगर minus 1 है, तो 5 की value, pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi, and so on, maths में, cos i minus 1 कब आता है, जब 5 की value, या तो क्या होती है, pi होती है, 3 pi होती है, 5 pi होती है, and so on, तो यह maths है, तो mathematically prove होगा, कि i की value minimum कब होगी, जब इंगल odd multiple of pi होगा, pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi, 9 pi, and so on, या in general, maths की help से, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, कि 5 should be equal to odd multiple of pi, that is 2 and minus 1 into pi, याद है क्लियर है सबको, सेम चीजे हैं, जो मैं आपको बता चुका हूँ, बस mathematically इस चीज को improve कर रहे हैं, next, और अगर आप part difference की बात करते हो, x is a part difference, तो मैंने आपको तरीका बता हूँ है, 2 pi का मतलब lambda होता है, 1 का मतलब part difference lambda divided by 2 pi होता है, and 2 and minus 1 into pi, stand for lambda divided by 2 pi, into 2 and minus 1 into pi, तो pi से pi cancel आपके पास या answer आजाएगा, ये part difference आगया, अब check कर लो, आप अनकी value याँ पर 1 put कर लो, आपके बात हास से lambda by 2 आएगा, 2 put करोगे 3 lambda by 2 आएगा, 5 lambda by 2 आएगा, 7 lambda by 2 आएगा and so on, third multiple of lambda by 2, lambda by 2 corresponds to destructor interface, जो कि already मैं theory के help से आपको already बता चुका हूँ, जाद clear है, ठीक, समझ आ रहे है, next है, special case है, special case में कुछ भी नहीं करना, constructive interference में, cos phi आपने बोला 1 होगा, तो constructive interference है, resultant amplitude R आया था, जिसकी value under root of a square plus b square plus 2ab cos of 5, cos phi की value क्या हैगी आपर, 1, resultant amplitude R under root of a square plus b square plus 2ab cos phi, और R maximum होगा, R की value maximum होगी जब cos phi की value क्या होगी इसमें, 1, तो यह a plus b का whole square का under root, यानि कि a plus b आ गया, it means maximum amplitude का formula आ गया a plus b, तो यह तो मेरे को already पता था, कि अगर एक crest, दूसरे crest की उपर गरता है, तो answer a plus b आता है, ठीक है आता, quit out इसमें, और उसी तरीके से, अगर resultant amplitude a plus b है, maximum amplitude a plus b है, तो उस point पर intensity भी maximum होगी, तो intensity maximum कितनी होगी, r max का square, यानि कि intensity maximum कितनी होगी, a plus b का whole square, या फिर कोई constant k into a plus b का whole, कोई constant है, तो यह मेरे पास क्या होगी, maximum intensity, यादा clear है, maximum intensity का formula clear है कैसी आया, तो cos y की value क्या होगी, 1, ठीक, next है, अगर destructive interference की बात करनी है, destructive में cos y की value क्या output करनी है, minus 1, constructive में plus 1, और destructive में minus 1, तो resultant का formula क्या मनगा, a minus b का whole square, यानि कि a minus b, तो यह आपके पास क्या आगया, r minimum, तो minimum amplitude क्या होगा, a minus b, और intensity minimum proportional to r minimum का square, r minimum की जगा, up-put कर सकते हो, r, यह minimum है, proportional to a minus b का whole square, constant लगेगा, constant लगेगा, k time a minus b का square, i minimum की value की आ गए, ठीक है यहां तक, i max आ गया, i minimum आ गया, की ratio के उपर numerical आपके है, ठीक है, तो i max upon i minimum की value आ गई, अब, special case है, मैं तो यह लेकर चल रहा हूं कि, दो waves का amplitude सेम नहीं है, a and b है, लेकिन अगर same हो, तो i, r max की value क्या जाएगी, 2a, क्यों, क्योंकि r max का formula क्या था, a plus b, obviously अगर b a के equal हो गया, तो answer क्या आएगा, 2a, और r minimum का formula क्या था, a minus b, 0, क्योंकि अगर waves के amplitude बराबर हैं, और क्रेस्ट टरफ के उपर आ जाए, तो r की value minimum हो जाएगी, और कितनी 0, तो आपके पास i minimum की value आजाएगी 0, तो i minimum 0 का मतलब है, जहां darkness होगी, वहां completely darkness होगी, वहां बिल्कुल भी light नहीं किरेगी, ठीक, क्योंकि टेस्ट में, सब को समझ आ रहा है, अमर, अधेते, समझ आ रहा है, r square की value क्या आई थी, a square, b square, 2ab, cos phi, ठीक, मुझे एक चीज़ मालूम है, कि first light की intensity, let's say i1 थी, जो की उसके amplitude के square के proportional थी, कर सकता हूं, first wave का amplitude a है, first wave की intensity let's say i1 है, तो i1 is proportional to a square, i1 is sum constant into a square, ठीक, उसी तरीके से, i2 proportional to b square, क्योंकि जो second wave है, उसका amplitude b है, उसकी intensity i2 है, तो intensity proportional to उसके amplitude का square, या फिर, i2 is sum constant into b square, clear यहां था, next, जो final wave आई, दोनों को mix करने के बाद, i intensity i, i was proportional to r square, उसके amplitude का square, और i is sum constant into r square, productus में, यह बाद सुको clear है, एक काम करो, r square की जगा जड़ा value पूट करना यहां से, i divided by k, i divided by k, is equal to, a square की जगा, value पूट करो, कितनी आएगी, a square की जगा क्या पूट करें, ठीक, b square की जगा, plus 2 into a की जगा, root i1 by root k, ठीक, root i1 by root k, और b की जगा, root i2 by root k, into cos of 5, यह पूट से को clear है, यहां से a की value आजाएगी, i1 upon k का under root, i2 upon k का under root, यह value आगई, इसको जगा solve करना, यह k तो overall cancel ही होगा नीचे से, तो final answer आगया, i is i1 plus i2 i2 plus 2, i1 i2 का under root into cos of 5, मतलब जैसे resultant amplitude आया, वैसे resultant क्या निकाल दी, intensity, आपकी books में, k को 1 लेके solve किया हुगा है, आप confused हो जाओगे कि यह k1 कैसे हो गया, अगर k1 है, तो तीनो formula के अंदर k1 है, बट चलो फिर भी, तो wide confusion की को यही बूज लेकि k1 कैसे लिया, k के साथ कर लोगे, तो भी answer same आएगा, यहां तक clear है, ठीक, प्रजुद, k same constant होता है, different क्यों होगा, किसकी हाँ, हाँ, आई हाँ, आई आई हाँ, हाँ हाँ आई आई झाल झाल ठीक, next है width w1 and w2, देखो, light कहां से निकल रही है, slits में से निकल रही है, माल लो, एक slit के width w1 है, दूसरी slit के width w2 है, यहां से जो भी light निकलेगी, i1 light width के proportional होगी, मतब जितनी बड़ी width होगी, उतनी जादा light की intensity होगी, उतनी जादा light बाहर निकलेगी, तो मैं बहुत सकता हूँ, w1 is proportional to intensity i1, w2 proportional to intensity i2, और अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करूँ, यह relation याद रखना कभी numerical में काम आ सकते है, important है, next result important है, बैस्तो इसे पहले वाला भी important है, क्योंकि कई sets ने आ जाएगा, कि right conditions for constructive and destructive interference, बसो conditions ही पूछते हैं, तो यह question है, या फिर कई कई बार expression आएगा, expression for क्या है, fringe width, fringe width in interference, यह theory of interference of light, doubt है, जितना बड़ा खोल करोगे उपने लाइट बार निकलाएगी, intensity means quantity of light, मैं screen के उपर बात में करना हूँ intensity की, मैं तो जो वहाँ से बहर निकली light उसकी intensity की बात कर रहा हूँ, तो टो क्यों तो प्राइट बात कर रहा हूँ, तो ऑऴजें के सब्सक्राइब ती बात कर वहा इंयरा तदू के लाइन बात कर निकली light बात बात मुझाएगा .. तोके यह expression जो अब हम करने जा रहे हैं यह आपको दो चीदों का answer देगा जो expression हम करने जा रहे हैं इसी ओपर question आएगा वैसे competition के सारो objective question इसी के उपर based है CBSC के अंदर जो numerical आएगा वो भी इसी के उपर based है और जो आपका theory आएगी वो भी यही आएगी तो मदब यह expression के बिना कोई paper set नहीं होने वाला at least अगर wave optics उसमें आएगा तो यह पकाएगा expression for fringe width in interference मैं आपको दो चीजों का answer देने वाला हूँ पहला answer कि suppose आपके पास दो slits है यह screen है दो slits का यह midpoint है यह midpoint है वैसी imaginary midpoint ले लिया यह midpoint है पहला question यह है कि आपकी जो आपका जो pattern बनेगा interference का वो ऐसा बनेगा जैसा कि इसमें दिखाया गया है brightness है फिर darkness है फिर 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 darkness है and so on तो point number one कि अगर यह darkness है तो इसकी width कितनी है, यह कितना बड़ा होगा ठीक, width brightness की width कितनी होगी, यह बताओ darkness की कितनी होगी, brightness की कितनी होगी, darkness की कितनी होगी, brightness की कितनी होगी, darkness की कितनी होगी यह पहला question है दूसरा question, क्या identity width बराबर होगी तो मैं आपको इसका अंसर दे दूँ कि हाँ ये बिल्कुल बराबर होगी Mathematically हम प्रूफ करेंगे कि जितनी width, brightness की होती है Exactly उतनी width, darkness की भी होती है तो ये मैं प्रूफ करूँगा तो अज़र मैं एक brightness की width निकाल दूँ तो एक darkness की width अपने आग आप निकाल लोगे पहली चीज़, ये सब मैं प्रूफ करूँगा आपसे पूछ नहीं रहूँ कि ऐसा क्यों होगा आपको बता रहूँ, ऐसा होने वाला है ठीक हो गया पहली चीज़, क्या निकाल लोगा कि width कितनी है darkness की, width कितनी है brightness की अलग लोगे निकाल लूँगा और end में बता दूँगा कि देखो, answer दोनों में same आया इसका मतलब width of darkness is equal to width of brightness एक, दूसरा जब हम experiment करते है जब हम experiment करेंगे तो experiment के अंदर मालनो ये दो slits है मेरे को एक चीज़ मालूम है कि अगर कोई wave यहां से आ रही है जितनी भी waves आ रही है exactly उतनी ही waves यहां से आएंगी and finally यहां से बराबर कुआएंगी क्योंकि ये equal distance है जितना distance ही है, उतना distance ही है path, difference, 0 है या फिर दोनों की length covered exactly same है ये क्या था? दोनों की length same है तो दोनों में number of waves भी exactly same बढ़ेंगे अगर मैं length बढ़ाऊंगा तो number of wave बढ़ेंगी number of wave बढ़ेंगी तो phase बढ़ेगा और मैं तो कहा रहा हूँ कि बिल्कुल बराबर बराबर same तरीके की waves आ रही है बराबर बराबर distance measure कर रही है और अगर बराबर distance में जो कर रही है तो इसका मतलब अगर इसने angle cover कर लिया 6 pi तो समझो इसने भी angle cover कर लिया 6 pi मां लो तो इसका मतलब यहां phase difference क्या जाएगा इनका 0 और phase difference 0 का मतलब constructive interference 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi, 10 pi constructive interference सोचरी किया जूरोत है अगर ऊपर क्रेस्ट गिर रहा है मां पर तो नीचे का भी 100% क्या गिरने वाला है Crest तो Crest Crest पर गिरेगा तो constructive interference तो एक rule है Standard rule है Central point इस point को Central point बोलते हैं Central point के उपर कभी भी darkness नहीं होती प्रेकि Central point इक्वी distant होता है दोनों slit से यहां पर कभी darkness नहीं होती है, यहां पर हमेशा क्या होगी? brightness ही होगी clear है यहां तक, तो इसलिए कभी-कभी कभी books इसका नाम central bright fringe बोलती है यह central point बोलती है, यह central maxima बोलती है, central maxima का मतलब की central point के ओपर क्या हैगा? maxima, maxima का मतलब brightness, यहां रती है second, सारे distances याल रखना हमेशा center से ही measure की जाते है सारे distances center से measure की जाएंगे, अब यहां पर उपर जाते जाओ, जाते जाओ and जाते जाओ तो यहां तो darkness आएगे यह能ण कीk बिया कुछ पिर यह कहा कि suppose, मैं आपको एक question दे रहा हूँ, question में यह दे रहा हूँ, कि अगर दो slits है, और यह इसका central point है, central point है, एक चीज यार रख लेना, कि दो slits के बीच में, distance हमेशा किससे represent किया जाता है, बाई, small d, standard है, हर बुक इसको small d लिखती है, small d, और slit और screen के बीच में, distance हमेशा किससे represent किया जाएगा, capital d, standard है, ठीक, तो दो अगर slits है, इनके बीच में, यह distance small d है, center point है, और यह distance हमेशा कितना लिया जाएगा, capital d, अब मेरे को निकालना किया है, मैं आपको small d दूँगा, 2 slits के बीच में distance दूँगा, capital दूँगा, distance between splits and screen दूँगा, आपको कहूँगा, और आपको इस light का lambda भी दूँगा, जो lights interfere करनी है, वोका lambda मैं को दूँगा, experiment निकरने दूँगा lab में, बिने experiment के यह बताओ, सेंटर पॉइंट से, 10 मीटर उपर, बोलो brightness आया कि darkness आया, आपको मेरे को क्या बता, जब तक experiment नहीं करेंगे, तब तक कैसे बताएंगे, कि 10 मीटर उपर brightness का point है या फिर darkness है, या दूसरा question, कि बताओ, 7th brightness, यहां से sequence start हो जो, यह पहला brightness है, फिर darkness आएगा, फिर darkness आएगा, उसका distance center से कितना होगा, यह पताओ, यह question है, बिना experiment को किये, क्योंकि जब आपने experiment ही कर लिया, फिर जब scale होगे, मैं जो करके बता दो कि इतनी centimeter answer है, पर यहां पर तो मैं आपको कह रहा हूँ, बिना experiment से, आप मुझे यह पताओ, कि center से, जो point है, 7th brightness का, उसका distance कितना होगा उसकी height कितनी होगी, point clear रहे हैं यहां तक, quote out किसी को इसमे, या फिर 7th darkness का distance कितना होगा, 10th darkness का distance किया होगा, 11th brightness, जो मेरे मन में आएगा, मैं पूछता चाहूँगा, 11th, 9th, कुछ भी, लेकिन experiment नहीं करने दूँगा, बिने experiment के करके दिखाओ, दूसरा question समझ आया, तो यह एक्सपेरिमेंट, जो मैं करने जा रहा हूँ, यह आपको बहुत सारे answer देगा, एक मैंने क्या बताया, क्या आपको distance बताएगा, 7th brightness, 10th brightness, जो भी आप darkness धूनना चाते हो, उसका distance बता देगा, center से, एक, दूसरा यह बताएगा, कि जैसे 10 meter उपर, या 15 meter उपर, या 2 cm उपर brightness आया था, या फिर darkness आया था, उल्टा भी question कूछ सकते हो, या फिर brightness, bright fringe की width क्या होगी, और dark fringe की width क्या होगी, ये भी आपको बताएगा, तो बहुत सारे answer यहां से निकलने वाले है, और खास बात यह है, कि यह आपको अलड़ी आता है, कि मैंने आपको last time जाते हैं बता दि अगर यह screen है, अगर यह center है, तो एक चीज़ देखो, अगर मैं central point की बात करता हूँ, central point पे जो भी एक wave आई, उतनी wave नीचे से आई, तो path difference, जितनी length यह path है, यह path है, मालो यह two lambda है, तो यह भी क्या होगा, two lambda है, तो यहां पर path difference, path difference की value कितनी आ जाएगी, 0, और path difference 0 का मतलब constructive interference, यह तो अलोड़ी मिलको आता है, तो central point तो discuss भी नी करेंगे, क्योंकि central point तो और कोई निकाल लेगा, बिना कुछ की है, मेरा question यह है, कि बताओ, अगर एक wave यही से यहां पर भी जारी है, एक wave यहां से यहां पर जारी है, बता यहां पर brightness होगा, या फिर darkness होगा, और let's say, यह distance यहां से कितना है, x, question समझाया, कि x distance पर मैंने आपको कोई point दे दिया, x की value मैं आपको दूँगा, बताओ, यहां पर darkness होगा, या फिर brightness होगा, क्या होगा, कितने लोग बोलते हैं, darkness, कितने लोग बोलते हैं, brightness, कितने लोग बोलते हैं कि कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, भीलग ठीक है, कुछ भी हो सकता है, मैं तो ऐस Miguelूड रहा, कि को दानें से brightness को tumidd backlog pride Ned नुसashed again, का लुग ए आप यही पता दोगा दोगा, या तो इन दो ways का path reference या फिर phase reference तो मैं एक काम करता हूँ, इसका path calculate कर लेता हूँ कितना उसने distance cover किया, कितना इसने distance cover किया मैं इन दोनों को minus कर लेता हूँ जब मैं इनको minus करूँगा, तो मेरे पस क्या जाएगा path difference अब अगर यह path difference n lambda हुआ, तो समझो क्या हुआ constructive interference और अगर यह path difference 2n minus 1 into lambda by 2y, इसका मतलब destructive interference वो तो अलड़ी मैं याद कर रुखिया है, conditions, constructive और destructive तो depend करेगा न, कि मेरा answer दोनों के path difference पर depend करेगा या तो एक category में जाएगा या दूसरी category में जाएगा, करकर देखें कैसे होगा, concept clear है कैसे पता लगेगा constructive या destructive तो इसके लिए काम करते हैं, कि इसमें कोई भी यह midpoint ले लिया, यह midpoint है C, कोई भी point P ले लिया, जो point P ले लिया, P point के उपर दो slit से wave आ रही है, एक A से आ रही है, एक B से आ रही है, इसमें C point की बात भी करेंगे, C point पर हमेशा क्या होगा, brightness ही होगा, P point की बात करते हैं, P कोई भी point है, X distance पर, तो मैं अगर check करना चाहता हूँ, यह constructive or destructive, तो सबसे पहले मेरे को यह length निकालनी पड़ेगी, कितनी P, B, यह PB लाइन निये, PB पाथ है, जो एक wave यहां से यहां जा रही है, उसका पाथ है PB, जो wave यहां से यहां जा रही है, उसका पाथ है, AP या PA, ठीक, तो इसका मतलब मुझे क्या निकालना पड़ेगा, PB-PA, और इसको हम क्या बोलेंगे, पाथ, difference, यह point सब को clear है, ठी पाथ है, सबसे पहले हम PB निकालने, PB निकालने के लिए काम करो, यह एक right angle triangle लेलो, एक, दो और ती, यह 3 sides हो गए, यह 90 degree है, PB, यह अगर दी है, यह X है, तो यह distance कितना हो जाएगा, small d by 2, small d by 2, तो यह value क्या हो जाएगी, under root of d square, plus, X plus, small d by 2 का square, सब को यहां तो clear है, PB की value, जवेटरी से आ गई, ठीक, अब उसी तरीके से, प of A निकालते है, प A निकालने के लिए, यह एक right angle triangle ले सकते हो, यह distance capital D है, यह distance X minus d by 2 है, क्योंकि यह d by 2 है, तो यह distance X minus d by 2 है, तो यह value क्या हैगी, under root of, d square, plus, X minus d by 2 का, यहां तक किसी को point out, ठीक है, तो मैंने आपको PB निकाल दिया, मैंने आपको PAB निकाल दिया, देखें, सबसे पहले PB निकाला हुगा है, सीधा देख लो, मैंने diagram से निकाल के दिखाया था, d square plus X plus d by 2 का whole square, इसको थोड़ा सा modify कर लो, modify कैसे करना है, capital D, इसमें से capital D square common निकाल लो, उपर under root चल रहा है, तो capital D आगया, यह term 1 बन गई, और यह divided by D square हो गया, यह BP आगया, कोड़ाउट इसमें, यह किसकी value आगी, B of P की value आगई, कर सकते है, common निकाल सकते है, check कर लो step, capital D square common root में से आएगा, तो D बहार, इसकी जगा 1, और this divided by D square, clear यहां तर, half है, यह half है, और यह one है, एक theorem है, जिसको binomial theorem होते है, binomial theorem approximate result देता है इसका, और इसको अगर approximately solve करने है, तो half को इससे multiply कर देना है, तो यह BP की value आगई, half नीचे आगया, तो यह value किसकी आगई, BP की value आगई, कोई doubt इसमें, ठीक है नहीं आता, समझ आ रहा है, इसको सम्हाल के रख लोगो, अब AP की बात करते हैं, AP की value यह मैने निकाली थी, under root of D square plus X minus D by 2 का whole square, फिर उसके बाद, इसमें से भी capital D को common निकाल लो, capital D square common निकलेगा, D बाहर आ गया, इस term को D square से divide करेंगे, binomial लगाएंगे, half को इससे multiply कर दो, तो आपके पास यह value आजाएगी, यह value किसकी आ गई, AP की, यहां तक भी clear है, simple है, और binomial लगाने का मतलब समझते हो, approximations है, यह exact result नहीं आ रहा है, यह approximate result आ रहा है, ठीक है तक, तो मैंने इन दोनों को minus कर लेना है, क्योंकि मैंने, मैं क्या निकालना चाता हूँ, P point पर path difference, और path difference क्या होगा, BP minus AP, any doubt, minus कर दिया, D तो अलड़ी common चल रहा था, तो अंदर यह term बच गई, यहां से 1 से 1 cancel होगया, 2D square LCM होगया, और यहां पर A plus B का whole square, A minus B का whole square, जब open करोगे, साली calculation करोगे, in the end answer आएगा, x छोटा d by बढ़ा d, करके देख लेगा, paper में आथ पो करके लिए जाओगे, इतना हर कोई कर लेगा, A plus B का whole square, A minus B का whole square, cancel हो जएगी, दो दो terms, यह answer आएगा, ठीक, तो मैंने क्या निकाल दिया, path difference, ठीक, path difference की value आगई, ठीक है न, quit out इसमें, path difference आगया, अब दो case बनते हैं, bright fringe का मतलब कौन सी interference, अगर यह path difference किसके equal आजाए, n lambda, हमने case पहली से बना के रखे हुए, अगर यह n lambda आजाए, इसका मतलब कौन सी interference है, constructive, cross multiply करके x निकाल लो, और n की value 0, 1, 2, 3, 4, कुछ भी भूट कर सकते हो, तो यह पता है क्या आगया, यह वो points आगे center से, मालो यह center point था, तो n की value जब 1 put करोगे, 0 put करोगे, x 0 आएगा, 1 put करोगे, lambda d by small d आएगा, 2 put करोगे, 2 lambda d by small d आएगा, means, यहाँ पर brightness आएगी, x का मतलब distance कहां से measure हो रहा है, from center, x is equal to 0 का मतलब center point brightness है, फिर second, first brightness कब है, जब n की value 1 put की कितनी, lambda d by d, तो इतने distance के उपर फिर से क्या है, brightness है, फिर next कब है, 2 lambda d by d, इसके उपर भी क्या है, brightness है, and so on, ऐसे आप points mention करते जाओ, तो इस सारे points किसके आजाएंगे, brightness के, कहां कहां brightness है, x की value आपको बताएगी, कहां कहां brightness है, quit out this, मैं, यह चीज़ समझ आ रही है, यह point clear है, तो कहां कहां brightness है, यह वो points आखती, और, जब n 0 put किया था, तो वो central point था, वो central brightness है, उसके बाद, first bright fringe, fringe means, कि जो band बनता है, उसको fringe भोलते है, bright और dark का, तो first bright fringe कब बनती है, n की value 1, फिर 2, फिर 3, and so on, और आखरी bright fringe कब बनेगी, जब n की value, no होगी, ठीक है, तो this is your last bright fringe, तो मैंने आपको distance बता दिया, अब अगर आप उसे यह पूछों कि इसलिए 7th bright fringe का distance बता हो, तो मैं पता है क्या put करूँगा, n की जगा, मेरा answer आजाएगा, बिना experiment किया, यह मेरा first answer है, मैं पूछला था, 10th bright fringe का distance बता हो, n की जगा 10, अगर वही path difference जो अभी हमने निकाला था, वह path difference किसके equal आजाए, odd multiple of lambda by 2, तो इसका मतलब कौन सी fringe है, dark, minima, या फिर destructive interference, तो x की ये वो values आ गई, जहां पर क्या होने वाली है, destructive interference, तो हम यहां पर जब n की counting start करेंगे, 0 से start नहीं करेंगे, n कहां से start होगा, 2 से start होगा, 1, 2, 3, 4 and so on, 0 क्यों, प्योंकि n is equal to 0 का मतलर, एक central point होता है, और central point कौन ले गया, brightness, darkness में नहीं आएगा, हाँ अगर आपको n is equal to 0 पुट करना है, तो max ले समझ सकते हैं, तो आपको 2 in plus 1 यूस करना पड़ेगा, 2 in odd multiple 2 in minus 1 भी होता है, odd multiple 2 in plus 1, क्योंकि आपको 2 in minus 1 फॉलो किया हुए, तो वो brightness में चला गया, n is equal to 0, darkness में नहीं आएगा, ठीक हाँ तक, अब कर लो, n is equal to 0, put करो के answer क्या आएगा, check करना, minus में आएगा, minus में कुछ काम कर भी नहीं रहे, ठीक हाँ तक, put out किसी को इसमें, ठीक, अमें काम करता हूँ, इन दोनों points पो एक अठे plot करता हूँ, यह मेरे पास क्या गया, यह मेरे पास value आगई 1st dark fringe की, 2nd dark fringe की, last dark fringe की, nth dark fringe की, और अगर में प्लोट करूँ, तो यह मेरे पास एक center point था, तो first brightness center पर आई थी, फिर उसके बाद first brightness कहाँ पर आई थी, lambda d by d पे, next कब आई थी 2 lambda d by d पे, next कब आई थी 3 lambda d by d पे, ऐसी था ना, और darkness की बाद करें, darkness आई थी, lambda d by 2 d पे, next 3 by 2 lambda d by d पर, next 5 by 2 lambda d by d पे, और यह भी चेक कर लो, कि हर 2 brightness की बीच में darkness है, और 2 darkness की बीच में एक brightness है, इन शॉट यह alternate fringes निकल की है, तो अगर एक brightness center, brightness से start कर रहे हैं, फिर next हमेशा darkness आएगा, फिर हमेशा brightness आएगा, फिर हमेशा darkness आएगा, and so on, ठीक, यह point clear है, और मैं फिर repeat कर रहा हूं, कि जिसने भी यंग्स double-set experiment किया था, पहले उसने यह theory नहीं मनाई थी, पहले उसने देखा कि यह pattern observe हुआ, फिर उसके accordingly उसने यह mathematical calculations करके prove कि यह alternate, जो आपकी fringes आ रही हैं, वो क्यों आ रही हैं, इसलिए आ रही हैं, और उसने उसको measure भी किया experimentally, कि fringes की width कितनी आई, उसको calculation से verify करके देखा, और वो उसकी calculation एकदम सही थी, ने तो किसने wave देखी, किसने constructive देखा और किसने destructive देखा, यह तो सिरफ एक अंताज है कि ऐसा कुछ हो सकता है, और यह बिल्कुल सही है क्योंकि calculations match कर दी mathematically तो एकदम सही है, ठीक है, यहां तक, अब next, यह चीज़ तो ही हा रहे, next है, हम एक और अवसर निकालने चाहा रहे है, width of dark fringe, dark fringe की width अगर निकालनी है, तो एक काम करो, last brightness का distance देख लो क्या होगा, यह central point है, यह central point है, यहां से काम करो, last brightness का distance निकालो जो भी होगा, last brightness, second last brightness का distance निकालो, second last brightness का, इन दोनों distances को minus कर दो, इन दोनों distances को minus कर दो तो इसकी क्या जाएगी, width अजाएगी, और दो brightness के बीच में क्या होगा, एक, darkness, width of क्या जाएगी, darkness, clear यहां तल, और इसमें confusion रहती है, कि हमने यह point काहँ सा लिया, क्योंकि हम तो points के साथ काम कर रहे हैं, points का मतलब, कि यह तो आप यह एजिम करो, कि आप यह point ले रहे हैं, जो मैं mark कर रहा हूँ, B और B के, यह तो fringes के midpoint हैं, या फिर fringes के corner के point हैं, या फिर वो starting points हैं, तभी आप का answer निकलेगा नहीं तो निकलेगा निकलेगा नहीं, क्यों width निकाल रहे हैं तो उस case में क्या होगा, कि माल लो यह brightness है, अब brightness की भी तो कोई width होगी ना यह वाली, इस brightness की भी width होगी, तो यह distance मैंने कौन सा लिया, या to upper minus, यह upper point minus upper point लिया, तो ही यह width निकली, या lower minus lower लिया, वो जहां से margin ले लो, लेकिन एक standard follow करना पड़ेगा, तो हम point से ले रहे हैं, एक point to point ले रहे हैं, तो भी हमारा काम चल जाएगा इसमें, और मेरे पास मैंने क्या किया, width और dark fringe निकालनी है, बीटा, symbol होता है width का, तो last, last bright fringe का distance जो भी है, second last bright fringe का distance जो भी है, दोनों का आपने minus कर देना है, यह last bright fringe है, यह second last है, second last में n के लिगा capital कर दिया, n minus 1, minus करोगे तो अंसर आएगा lambda d by small d, इसको please important mark कर लो, बीटा के ओपर बहुत questions आते हैं, width के ओपर पक्ता question आएगे lambda capital d by small d, तो dark fringe की width का अंसर आगया, lambda d by small d, और अगर bright fringe की बाग करते हो, तो last darkness का distance लो, second last darkness का distance लो, और दोनों का minus करो, last darkness अभी हमें निकाला, यह last darkness है, वो chart check कर सकते हो assignment में, यह last darkness है, second last darkness के अंदर replace this n with n-1, और कुछ निकारना change, n की जगा n-1, तो last का formula पूट किया, second last का पूट किया, and दोनों में minus किया, तो answer फिस सेम आगया, और यह mathematically प्रूव हो गया, कि width of dark fringe और width of bright fringe की value exactly same है, ठीक यहां तक, quit out किसी को इसमें, तो यह width का formula आगया, आपके paper में theory में यह question आता है, कि derive an expression for width of dark fringe और width of bright fringe, यहां तक करके आने, जो experiment अभी चल रहा था न, जबी start किया था भी, इस experiment को पूरा proof करके आने, प्लस 2 का paper बहुत लंबा होता है, बहुत लेंदी होता है, आप अंदाजा लगा सकते हो, cyclotone आगया, wendy graph आगया, यह आगया, gill manometer आगया, पांच पांच नंबर में, तो आप AC generator आगया, अब यह तो कुछ भी नहीं, अब तो semi connector devices बढ़े होए, वो तो इस से भी बहुत बढ़े बढ़े हैं, और ऐसे अगर 5 question भी आ जाए न, तो एक और सवाए घंटा को जिरफ पांच पांच नंबर के question attempt करने में लग जाएगा, पर ज़्यादा हाफ अधी पेपर CVC का point of view से बता रहा हूँ मैं, तो इसलिए recommend किया जाता है, मैं फिर से repeat कर रहा हूँ, पेपर front से कभी नी start करना, पेपर हमेशा पीछे स्टार्ट करना है, ठीक, मैं आपको experience बता रहा हूँ अपने इतने सालों का, जिसने paper ultra start किया, उसका हमेशा loss कम रहेगा, ठीक है ना, psychology का समझो हो ना, कि कितना लंबा पेपर है, बड़ा कोशे है, अच्छेस का मंदूर, करें start, अभी, इस संडे को मैंने paper बता दिया ना, कौन सा होगा, नहीं बताया, EMI & AC objective, EMI & AC objective, कितने लोगगा exam अभी Saturday को है, कितनों का exam Friday को है, कितनों का Monday को है, इस चलते ही रहेंगा है वैसे यार, तो बंदी नहीं होगा है, अब क्या subjective लोग, आप तो paper देखे हैं, आप तो पेपर देखे हैं, आप तो स्कूल लेई चुके हैं, objective लेके खरम करो, ताकि वेव अप्टेक्स पीछे रहे जाएगा आपका, कुछ नहीं होता, खरम तो करना ही है, और इतनी देर से चला हुआ EMAAC, EMA एक महिना पहले शुरू हाथा, एक महिना बहुत होता है, पेपर चल रहे थे, त्यारी नहीं ही, प्यारी नहीं होता है, EMAAC का सब्जेक्टिव हो गया, तो टोटल में ले लिया था, पर मैं क्या लूँ उसब्जेक्टिव में, EMA के अंदर क्या है, EMAAC के अंदर क्या है, कुछ भी तो नहीं है, मोई तो कह रहा हूँ क्या लूँ यही बचा, चलो, कोई बात नहीं, अभी हो जाएगी त्यारी अभी दू दिन में आप अच्छे से करना, अबजेक्टिव क्यारी हो जाएगे, Coherent source of light, Coherent source of light, हम एक बार वर्ड यूज कर चुके है, Coherent source of light वह source है, which emits continuous light, waves of same wavelength, same frequency, same phase, or having constant phase references called Coherent source, तो दो identical sources of light, Coherent sources बोलते हैं, जिनमें frequency, wavelength, phase, सब कुछ एकदम सेम होगा, next है, sustained interference, sustained interference वो interference है, जिसमें दो waves का amplitude हो exactly क्या होता है, तो दो waves का amplitude होगा same हो जाए, sustained interference बोलते हैं, और जिसमें interference, बहुत अच्छा interference आता है, अच्छा interference वो interference है, जिसमें brightness एकदम brightness होगा, darkness एकदम completely dark होगा, pattern बहुत अच्छा दिखाई देगा आपको, और तब आएगा when a is equal to b, तो conditions है, sustained interference की, intensity का formula का हमें मालूम ही है, इसमें a is equal to b put कर देंगे, two a square common निकाल लेंगे, one plus cos phi का maths का formula, two cos square five by two, this is condition for sustained interference, जिसमें intensity की ये value होती है, बस एक याद कर लो ये formula कुछ नहीं करना, आपने a is equal to क्या put कर देना है, b, तो जो भी expression बनेगा i का, वो आपका sustained interference का expression है, conditions for, conditions for two coherent sources of light, कई बार ये भी आ जाता है, अभी कौंसा school था मुझे मालूम ने, एक student दिखा रहा था, ना तो उनका AC के chapter में से, AC generator आया, ना transformer आया, losses in transformer का question आया, school में आया, मैंने बताया था ना, मैं देते हैं ऐसा question, ऐसे ही पुरा optics छोड़के, कहीं पुराने paper देखोगे ना, ये question आया हुए, right conditions for obtaining to current source of light, ठीक, current source of light की दो तिन conditions है, it should be obtained from single source, हम ने discuss किया हुए, number two, जो coherent source है, वो light कौंसी निकालेंगे, monochromatic, white light से interference नहीं होता, और reason बता रहा है कि white light में overlapping हो जाती है, जो नहीं चाहिए मुझे, और last step, part difference between light frame from two sources should be small, part difference small होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, आपकी एक split है, ये एक split है, और आप बहुत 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 बड़ा part difference ले रहे हो, और path difference बड़ा कवाएगा, जब एक split नीचे, नीचे वड़ा split बहुत दूर होगी, अब इससे क्या होगा, इससे ये light यहाँ से यहाँ travel कर रही है, ऐसा ना हो कि slits के वीच में distance इतना जादा हो कि नीचे वड़ा light पहुँचे पहुचे तो पहुंक्ते उसका amplitude एकदम 0 हो जाए, approximately 0 हो जाए, तो फिर interference कहाँ सी आएगी, interference तो तभी आएगी ना जब दो slits आपस में काफी pass होंगे, और दो lights आपस में क्या करेंगी, अच्छे से interfere करेंगी, तो part difference बहुत जादा बड़ा नहीं होना चाहिए, ति this minus this काफी बड़ा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, तो यह coherent source है, next है, sustained interference कब होगी, sustained interference तब होगा, जब sources क्या होंगे, coherent होंगे, amplitude should be perfectly equal, second condition, nonochromatic light, and sources क्या होने चाहिए, point sources होने चाहिए, बड़े-बड़े sources, यह slits नहीं होनी चाहिए, बड़े-बड़े tubes होनी चाहिए, जो point sources होनी चाहिए, जो light, hurt action में spherical wavefront की form में निकाले, theoretical है, same condition है, दोनों की-दोनों की, तो यह एक बड़ पढ़ लेना, एक formula है fringe shift का, fringe shift का, किसी भी ऐसी के अंतर तो आता नहीं, IIT की किसी किताब में इसका जरूर प्रूफ गिवन होगा, और गिवन भी है, शहीजिए दर आने पक्का गिवन है, और बाकी books में इसका shortcut ही है, तो मैं आपको इसके shortcut बता रहा हो numerical point of view से, कि अगर आ जाए तो क्या करने है, normally क्या होता है इसमें, कि जो आपका pattern है, देखो, यह screen है, center है, तो मैं pattern ऐसा, मैं जो pattern बनाऊंगा, after interference वो मैं ऐसा बनाऊंगा, कुछ ऐसा, इसका मतलब के है, इसका मतलब है कि यह, यहाँ पर amplitude resultant wave का maximum है, यहाँ zero है, यहाँ maximum है, यहाँ zero है, तो यह brightness है, यह darkness है, यह brightness है, यह darkness है, इसका मतलब यह होता है, ठीक है नहीं आतर, तो आपका यही pattern observe हुआ, और एक और चीज, कि जो भी center point है, जो pattern उपर observe होगा, याद रखना, same pattern हमेशा, नीचे भी observe होगा, तो हम यह ना सोचना कि हमने नीचे के लिए case solve नहीं किया mathematically, ऊपर का pattern, नीचे का pattern exactly, same है, तो हम जिए उपर का pattern solve करते है mathematically, नीचे का अपने हाँ, same हो जाएगा, ठीक है अंतर, तो normally यह देखा गया है, कि आपकी एक वेव यहां से आ रही है, आपकी एक वेव यहां से आ रही है, दोनों central point पर interfere कर रही हैं, यह central maximum आ गया, darkness है maximum and so on, अगर मैं, अगर मैं एक इन दोनों के रास्तों में, इसके एक के रास्ते में, एक glass slab को रख दूँ, glass slab की thickness T है, और refractive index Mu है, अगर मैं नीचे वाली वेव के रास्ते में glass slab रख दूँ, तो पूरा का पूरा pattern, यह पूरे का पूरा pattern जो यहां पर आ रहा था, वो थोड़ा सा नीचे shift हो जाता है by why not, और उसी तरीके से, अगर मैं नीचे की बजाए उपर glass slab रख दूँ, तो यह pattern थोड़ा सा कहा shift हो जाएगा, उपर shift हो जाएगा by why not, और अगर मैं why not की value निकालू, तो why not की value आएगी, बीटा divided by lambda into mu minus 1 into t, बीटा का मतलब क्या है, fringe width, fringe width, fringe width, mu का मतलब refractive index, t का मतलब thickness, fringe width है, fringe width है, mu है, t है, तो यह अपने formula याद रखने है, कि कितना shift होगा आपका, आपकी यह value, वह value आजाएगी है, ठीक, अगर मान लो, कोई slab, प्लीज बाते बंद करो, suppose, अगर कोई slab नहीं पड़ी होई, अगर slab नहीं पड़ी, तो बीच में क्या है, air, air का effective index क्या होता है, 1, तो अगर आप यहाँ पर 1 put कर दोगे, आपका answer क्या जाएगा, there is no shift, ठीक, यहाँ तक, hollow है वह एक्तम air की तरह करेगा, तजीर होआ जाएगा, oh sorry, क्या दो अगर क्या है, झाला क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, वहाँ पर दोगा है, झाल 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 देखो question है a2 square a1 a2 या a upon b कर लो एक की बात है वो तो ऐसे कर लो चलो a square upon b square ठीक यहांसे a upon b की value आगी कितनी 2 divided by 3 amplitude की ratio आगई मुझे का निकालना है find ratio of intensity at the maximum to the intensity at the minimum यानि की i max i minimum और formula क्या होता है a plus b upon a minus b का whole square ठीक इसको थोड़ा simplify कर लेंगे तो में बस क्या आएगा 1 plus b divided by a 1 minus b divided by a का whole square ठीक है ना divide कर दो उसको a के साथ तो यह answer आगया b by a की ratio सबको परस है निकाल ले तो answer आजाएगा केतना answer आ रहा है 25 is to 1 solve कर लो answer आएगा 25 is to 1 method clear है यहां तक कि कि गनाद़ तो यह था आएगा एकाल सब्सक्राब परते हैँ यह रहा है DA in Young's experiment, these slits are 1.5 mm apart. क्या गिवन है? small d when slits are illuminative अब monochromatic source and screen is kept 1 यह 1 meter apart का मत्तब क्या गिवन है? capital D width of 10 fringes is measured to be 3.99 तेकि क्या गिवन है 10 times beta यहां तक यह रहे 10 beta गिवन है नदीव 10 beta गिवन है और beta का फर्मुला क्या होता है lambda बड़ा d by बड़ा गिवन है इसको please meter में convert कर लेना जो भी करना है meters में convert करते रहना इसे into क्या करेंगे 10 to the power ठीक है न? यह गिवन है यहां से आपको question में बड़ा d भी गिवन है जोटा d भी गिवन है यहां से क्या जाएगा तो आपका एक answer तो मेरे कहा से आई गया calculate the wavelength तो wavelength तो आगई ठीक है आता wavelength की value is clear point out इसमे next है what will be the width of 10 fringes 10 fringes when distance between the slit and screen is increased by 0.5 मतलब मजब क्या करने कि इसमे 10 fringes की width फिर से निकाल ली है means 10 times beta dash obviously पहले beta था अब 10 तो change हुआ नहीं होगा तो क्या चीज़ चेंज हुई होगी beta dash क्यों? क्योंकि capital D change हो गया क्योंकि capital D की value पहले 1 meter थी अब हो कह रहा है कि capital D की value 0.5 increase कर दो capital D कितना हो गया 1.5 meter यहाज़ क्लियर है ना capital D change हो गया मतलए मुझे क्या निकालना है 10 into lambda d dash upon t बाकी तो कुछ change ही हुआ तो lambda मैं आपको यहां से निकाल चुका हूँ first part से d dash 1.5s यहां से क्या जाएगा आपके पास यह point सबको clear है capital D change हुआ capital D, D dash हो गया जिस वज़े से क्या आ गया जिस वज़े से मेरे पास value आ गई नहीं beta की नहीं fringes की 10 into beta dash method clear है समझ आ रहा है यहां तक अमरिता नहीं यह तो नहीं है when the distance between the slits and the screen नहीं नहीं 2 sequence नहीं है distance between the slits change नहीं किया distance between the slits and screen slits इकठी है screen ऐसे है method सबको clear है ठीक है यहां था next time यह chapter खतम हो जाएगा और next time diffraction start हो जाएगा और diffraction सुर लो please कुछ उटी मत मारना diffraction वो topic है तर लो जाएगा झाल और लो झाल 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 झाल